Hello students, class eight, the video three of the chapter. किस तरह से जो एजुकेशन थी उसको इम्प्रूव किया जाए, सिविलाइज किया जाए। How was is to be done, ऐसा कैसे किया जाना था। What measures did the company undertake? It appointed a number of government. उन्होंने क्या किया, कई सारे गवर्नमेंट पंडितों को अपॉइंट कर दिया, यानी कि पाठशालाओं को ऑब्जर्व करने के लिए एक गवर्नमेंट पंडित, क्योंकि ऑब्जर्वेशन जरूरी था, इंस्पेक्शन होना करना जरूरी था। तो जो गवर्नमेंट पंडित थे उनको चार्ज दिया गया, each in charge for looking after four to five school. हर एक पंडित को चार से पांच स्कूलों का मुआयना करना था, ऑब्जर्वेशन करना था। एक पंडित चार पांच का करेगा, फिर दूसरा पंडित फिर चार पांच का, फिर तीसरा पंडित फिर तीन पाँच चार, ऐसे ही करते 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 जैसे कई सारे जो स्कूल्स थे, तो इस तरह से उनका काम केवल ऑब्जर्वेशन था। टास्क ऑफ पंडित, अब जो काम था पंडित का वाज टू विजिट पाठशाला, पाठशाला में विजिट करना यानी पाठशाला को देखना, and try and improve the standard, और क्या कोशिश करना कि जो स्टैंडर्ड था टीचिंग का उसको इम्प्रूव करना, यानी कि जो पढ़ाने की कला है, जैसे आजकल बी एड करते हैं, उन दौरान में ये पंडितों का ये काम होता था कि जो टीचर्स हैं इस गुरु को उसको इम्प्रूव किया जाए, आज टू सबमिट, और इन गुरुओं को क्या करना था, पंडितों को एक periodic report and take class according to regular time table. जो part and try to standard of teaching, जो टीचिंग का स्तर था पढ़ाई का, उसको इम्प्रूव करना मेन मोटिव था। पंडित हर पाठशाला में जा सकते थे और एक पढ़ाई का स्तर को सुधार करना था, जो पढ़ाई का स्तर था उसको सुधारना था। ईच गुरु वाज आस्क्ड, हर गुरु, हर गुरु को एक पीरियोडिक रिपोर्ट सबमिट करनी थी एंड टेक क्लासेस, और कक्षाएं भी लेनी थी रेगुलर टाइम टेबल के आधार पर। टाइम टेबल निर्धारित किया गया, उसी टाइम टेबल के आधार पर बच्चों को पढ़ाया जाता था। पहले तो कोई टाइम टेबल नहीं होता था। Teaching was now to be based on text book. अब टेक्स्ट बुकें भी छाप दी, पहले तो टेक्स्ट बुकें नहीं थी तो मेमोरी के बेस पे पढ़ाना होता था और एग्जाम नहीं होता था। ये तीन बातें याद रखना, ना टेक्स्ट बुक थी, ना टाइम टेबल था और ना एग्जाम होता था। अब टाइम टेबल फिक्स कर दिया, टाइम टेबल के अकॉर्डिंग पढ़ाना था। अब पढ़ाना क्या था फिर, किताबें वही टेक्स्ट बुक छपने लग गई थी। Learning was to be tested by system of annual exam, और पढ़ने का स्तर एनुअल एग्जाम के बेस पर आका गया कि आखिर उन्हें सीखा कितना है। हम एग्जाम क्यों लेते हैं, हम एग्जाम इसलिए लेते हैं क्योंकि एग्जाम हमें ये बताते हैं कि हमने पूरे थ्रू आउट द ईयर कितना सीखा, हमने कितनी पढ़ाई की।
तभी एग्ज़ाम लिए जाते हैं। इसी को एब्जॉर्ब करने के लिए एनुअल एग्जामिनेशन लिए गए, टेक्स्ट बुक छापी गई और टाइम टेबल के अकॉर्डिंग पढ़ाई होने लग गई। Student were asked to pay regular fees. पहले तो फ़ीस फिक्स नहीं थी, लेकिन अब क्या कर दिया, student were asked to pay regular fees attend कर देना था, अटेंड रेगुलर क्लासें भी उन्हें अटेंड करना था। अब एक फिक्स्ड सीट पे बैठना था, पहले तो सीट भी फिक्स नहीं थी, रेगुलर क्लासें भी नहीं थी और फीस भी नहीं थी, ना फीस थी ना क्लास थे और ना सीट थी। And obey the new rules, और जो विद्यालय के मैं कह सकता हूँ कि जो नए नियम थे उनको इनको फॉलो करना बहुत ही ज़रूरी था। और एक डिसिप्लिन, एक अनुशासन, पहले तो कोई अनुशासन नहीं था, अब टेक्स्ट बुकें छपी, टाइम टेबल अरेंज किए गए, एनुअल एग्जाम्स लिया जाने लगा, फीस फिक्स कर दी गई, रेगुलर स्कूल आना जरूरी कर दिया गया, रेगुलर क्लासेस थी, रेगुलर सीट थी, फिक्स्ड सीट थी और हर स्टूडेंट्स को अनुशासन कर, पालन करना जरूरी था। Pathshala which accepted the new rule, और जो पाठशाला थी जिसमें नए रूल एक्सेप्ट किए गए, were supported through the government grants. Those who were unwilling, और जो लोग क्या थे, न्यू रूल्स जो थे सपोर्टेड दो गवर्नमेंट ग्रांट्स, एक गवर्नमेंट की ग्रांट यानी स्वीकृति से ही नए उसको पाठशाला एक्सेप्ट किए सकते थे। पाठशाला विच एक्सेप्टेड यानी कि हम कह सकते हैं वो पाठशालाएँ जिन्होंने इन नए रूलों को एक्सेप्ट किया, गवर्नमेंट ने जो नए रूल एक्सेप्ट की बनाए थे उनको गवर्नमेंट से हेल्प भी मिलने लग गई, ग्रांट्स मिला उन्हें। Those who are unwilling to work, और वो लोग जो गवर्नमेंट के इस न्यू रूल के अकॉर्डिंग स्कूल पाठशाला चलाने के शौकीन नहीं थे, अनविलिंग टू वर्क नहीं करना चाहते थे, new system receive no government support, तो इस नए सिस्टम में उनको कोई भी सपोर्ट नहीं मिला गवर्नमेंट का, यानी कि उन्होंने टाइम टेबल नहीं बनाया, उन्होंने टेक्स्ट बुक अलाउड नहीं करी, उन्होंने फिक्स्ड फीस नहीं करी, उन्हें रेगुलर क्लासेस नहीं ली, उन्होंने एक फिक्स्ड सीट नहीं बनाई बच्चे के लिए, रूल्स डिसिप्लिन्स नहीं बनाए, तो उन त-, उस तरह के स्कूल्स भी थे जो गवर्नमेंट की इस पॉलिसी के फेवर में नहीं थे, तो उन लोगों को गवर्नमेंट से कोई भी फाइनेंशियल हेल्प नहीं मिलती थी। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं over time guru wanted to retain their independence. Over time में जो गुरुज थे वांटेड जो रिटेन करना चाहते independence, found it difficult to compete with government aided. तो ओवर टाइम जो गुरुज थे जो रिटेन करना चाहते थे इंडिपेंडेंस को, अपनी आज़ादी को, इस तरह के रूल्स नहीं चाहते थे, उन्होंने ये पाया कि गवर्नमेंट एडेड जो स्कूल थे, जो गवर्नमेंट की मदद मिलती थी, उन स्कूलों से कम्पीट करना बहुत मुश्किल था। रेगुलेटेड पाठशाला, पाठशाला को चलाना, न्यू रूल्स जो थे एंड रूटीन्स जो थे अनदर कॉन्सिक्वेंस उसके कई सारे अदर परिणाम निकले। इन द अर्लियर सिस्टम में चिल्ड्रंस फ्रॉम पुअर पीजेंट्स जो बच्चे थे गरीब किसानों के परिवारों के had been able to go Pathshala. तो नए नियमों से और रूटीन से अन्य परिणाम क्या ये ये देखते हैं। अर्लियर सिस्टम में, पहले के सिस्टम में क्या होता था आपको याद होगा। जो गरीब किसान परिवार का बच्चा था had been able to go Pathshala, वो भी पाठशाला जा सकता था। लेकिन जब से टाइम टेबल बन गया since the time table was flexible the discipline of new system जो नया सिस्टम था अनुशासन का डिमांड में रेगुलर अटेंडेंस वहाँ लगानी ज़रूरी थी। इवन ड्यूरिंग हार्वेस्ट टाइम पे भी, और फ़सल कटने के टाइम पर भी जो गरीब परिवारों का बच्चा था, वो क्या कर सकता था? खेतों में काम कर सकता था। पहले के टाइम पर, पहले के टाइम पर जो टाइम टेबल था बहुत फ्लेक्सिबल था। हार्वेस्टिंग टाइम पर स्कूल बंद हो जाता था और हार्वेस्टिंग के बाद, स्टोर करने के बाद वो दोबारा से बच्चे आ जाते थे पढ़ने के लिए। पर पहले के सिस्टम में था, फिर बुकें नहीं थी मतलब टेक्स्ट बुक नहीं थी, टाइम टेबल नहीं था, एनुअल एग्जाम्स नहीं लिया जाता था, फीस फिक्स नहीं थी, प्लेस फिक्स नहीं था, बेंचें नहीं थी। लेकिन इस तरह की फ्लेक्सिबिलिटी तो थी, लेकिन जो डिसिप्लिन था नए सिस्टम में, अगर हम डिसिप्लिन की बात करें, डिमांड ने रेगुलर अटेंडेंस होने लगी। पहले तो अटेंडेंस थी नहीं, पहले ना टाइम टेबल था, ना अटेंडेंस थी, ना टेक्स्ट बुकें थी, ना टेस्ट टेक्स्ट टेस्ट लिया जाता था। तो हार्वेस्टिंग टाइम पर भी अब पुअर वो करते थे, children of poor family had to work in the field. तो इवन ड्यूरिंग हार्वेस्ट टाइम के टाइम पर भी गरीब परिवार के बच्चे को had to work in the field, खेतों में काम करना पड़ता था, तो रेगुलर अटेंडेंस कैसे दे सकते थे वो। इनएबिलिटी, इसी तरीके से उन्होंने एक असमर्थता जताई अटेंड स्कूल करने के लिए। Came to be seen indiscipline, अनुशासन, अनुशासनहीनता देखा गया, क्योंकि उन्होंने हार्वेस्टिंग टाइम पर स्कूल में रेगुलर अटेंडेंस देने में असमर्थता जताई। As evidence of the lack of desire to learn, एक एविडेंस देख सकते थे कि लैक ऑफ डिजायर, उनमें कुछ सीखने की डिजायर उतनी नहीं देखी जाती थी, क्योंकि टाइम टेबल फ्लेक्सिबल नहीं था, एक रेगुलरिटी बना दी गई। इट मीन्स हम कह सकते हैं कि हर चीज़ फिक्स कर दिया गया, टाइम टेबल फिक्स था, रेगुलर स्कूल आना फिक्स कर दिया गया, फ्लेक्सिबिलिटी सारी हटा दी गई। एजेंडा अगर हम बात करें न्यू एजुकेशन का, जो नए एजुकेशन सिस्टम का जो एजेंडा था वो क्या था? ब्रिटिश ऑफिशियल्स जो थे, ब्रिटिश अधिकारी, वेर नॉट ओनली पीपल, वो ना केवल ऐसे लोग थे थिंकिंग अबाउट एजुकेशन, भारत में एजुकेशन के बारे में सोचते थे। From the early nineteen century की अगर हम बात करें, मैनी थिंकर्स, जो बहुत सारे थिंकर्स थे from the early nineteen century, बहुत सारे जो थिंकर थे, सोचने वाले, डिफरेंट पार्ट ऑफ इंडिया, अलग अलग हिस्सों से, बिगेन टू टॉक, वो बात करने लगे need for a wider spread, शिक्षा को बड़े पैमाने पर प्रसार करने के बारे में सोचने लगे। इम्प्रेस विद द डेवलपमेंट, जो विकास से प्रभावित थे इन यूरोप में, सम इंडियन फेल्ट, कुछ भारतीयों ने ये महसूस किया कि जो वेस्टर्न एजुकेशन थी वो क्या कर सकती है, भारत को आधुनिक बना सकती है, मॉडर्नाइज कर सकती है वेस्टर्न का एजुकेशन। दे आर्ग्यू, उन्होंने ये आर्ग्यू किया the British to open more school, कि भारत में बहुत ज़्यादा स्कूल्स, कॉलेज और यूनिवर्सिटी खोले जाने चाहिए, एंड स्पेंड मोर मनी, और बहुत ज़्यादा पैसा एजुकेशन में खर्च करना चाहिए। You will read about some of these efforts. Chapter 9 में हम इस तरह के कुछ एफर्ट्स के बारे में पढ़ेंगे। देयर वेर अदर इंडियंस, कुछ ऐसे भारतीय भी थे, हाउएवर हु रिएक्ट अगेंस्ट, हालाँकि कुछ लोगों ने पश्चिमी शिक्षा के में रिएक्ट किया, उसके अगेंस्ट थे। महात्मा गांधी एंड रविन्द्रनाथ टैगोर, जिन्होंने वेस्टर्न एजुकेशन में रिएक्ट किया, जो अगेंस्ट थे, उनमें से कुछ दो लोग थे इंडिया में, रविन्द्रनाथ टैगोर और Mahatma Gandhi were two such individuals. Let us look at what they had to say. वो क्या कहते थे? English education has enslaved us, अंग्रेजी शिक्षा ने हमें क्या बना दिया है, गुलाम बना दिया। जबकि लॉर्ड मैकाले चाहता था कि इंडिया में इंग्लिश इंट्रोड्यूस किया जाए जिससे कोई सिविलाइज हो, सभ्य हो, ट्रेंड हो जाए वो, और ब्रिटिश गुड्स का यूज करने लग जाएं, उनका सोचने का तरीका, नए आइडियाज़ उनमें आए, सिविलाइज बने वो। लेकिन अगर यहाँ पर हम विचारधारा की बात करें गांधी जी की, तो वो चा-, वो सोचते थे कि जो इंग्लिश एजुकेशन है वो हमको गुलाम बना रही है। महात्मा गांधी आर्ग्यू, महात्मा गांधी ने ये आर्ग्यू किया कि जो कॉलोनियल एजुकेशन थे created a sense of inferiority, तो उपनिवेशिक शिक्षा ने एक इंफीरियरिटी इंडियंस लोगों के माइंड में भर दी। It made them see western civilization as, तो उन्होंने क्या देखा, पश्चिमी सभ्यता को सुपीरियर माना। And destroy the pride they had in their own culture, जो उनकी अपनी संस्कृति में गौरव था उसको क्या करने लगे, डिस्ट्रॉय करने लग गए। There was a poison in this education, Mahatma Gandhi का कहना था इस तरह की एजुकेशन में क्या होता है, जहर होता है, पॉइजन होता है। Said Mahatma Gandhi, it was sinful, ये एक सिनफुल था। इट इंस्लेव इंडिया को इंस्लेव बनाया, गुलाम बनाया। It cast an evil spell on them. Charm by the west, जो पश्चिम का चार्म था, अप्रिशिएटिंग एवरीथिंग, हर किसी को अप्रिशिएटिंग करते थे। That came from the West India, जो वेस्ट इंडिया से आए। Indian educated in these institution, जो जो इंडियंस थे उन्होंने क्या किया, एजुकेटेड इन these institution में उनको एजुकेटेड किया बिगेन एडमायरिंग ब्रिटिश रूल और ब्रिटिश रूल को वो क्या करने लगे? एडमायर करने लगे। Mahatma Gandhi wanted an education तो महात्मा गांधी एक ऐसी शिक्षा के बारे में, ऐसी शिक्षा चाहते थे डैट कुड हेल्प इंडियन जो भारतीयों की मदद करे recover their sense of dignity उनका जो डिग्निटी है और जो उसका आत्मसम्मान है, उसको रिकवर करने में मदद करने के लिए। ऐसी शिक्षा चाहते थे जो उनकी डिग्निटी और सेल्फ रिस्पेक्ट को बनाए रखे। During the national movement he argue राष्ट्रीय मूवमेंट के दौरान उसने स्टूडेंट को आर्ग्यू किया कि वो अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को छोड़ दें। एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन नहीं किया ज्वाइन, इसमें बहुत सारे लोगों ने छोड़ दिया, टीचर्सों ने भी पढ़ाना छोड़ दिया था। ये ब्रिटिश को ये दिखाना चाहते थे ऑर्डर टू शो कि British Indian were no longer willing to be enslave. भारतीय लोग क्या करना चाहते हैं, वह अब वो उनके गुलाम नहीं बनना चाहते। Mahatma Gandhi strongly felt, Mahatma Gandhi ने स्ट्रांगली फेल्ट किया कि जो इंडियन लैंग्वेज है वो to be medium of teaching, भारतीय भाषा को ही एक पढ़ाई का, टीचिंग का, उपदेश का जरिया बनना चाहिए। Education in the English cripple India, जो एजुकेशन थी इन इंग्लिश, इंग्लिश में जो एजुकेशन थी वो भारतीयों को क्या बना रही, क्रिपल, रेंगने को मजबूर कर रही है। Distance them from their own social surrounding, उन्हें अपने ही सामाजिक सराउंड परिवेश से दूर कर रही है। एंड मेड देम, और उन्हें स्ट्रेंजर बना, अपनी ही जमीन पर उन्हें स्ट्रेंजर बना रही है। स्पीकिंग ए फॉरेन टंग, एक फॉरेन टंग में बात करना, डिस्पाइजिंग लोकल कल्चर को इग्नोर करना, and English educated did not know how to relate to masses. इस तरह से अगर हम इंग्लिश एजुकेशन की बात करें, इसमें बहुत ज़्यादा नहीं जानते थे कि how to relate to the masses. Western जो एजुकेशन थी, महात्मा गांधी सेड, महात्मा गांधी ने कहा कि फोकस ऑन रीडिंग, उन्होंने रीडिंग पे फोकस किया एंड राइटिंग पर rather than oral knowledge. Western education की अगर हम बात करें, महात्मा गांधी ने यह कहा कि फोकस ऑन रीडिंग, केवल पढ़ने और लिखने पे फोकस करती है, rather than oral knowledge. Oral knowledge के मुकाबले में मौखिक ज्ञान के बदले it value text book rather than lived experience. Text बुकों को ज़्यादा वैल्यू देती है lived experience and practical knowledge पर। It argue that education owes to develop a person mind. Education कैसी होनी चाहिए? ओ टू बी डेवलप, को क्या करे, पर्सन के माइंड को और सोल को डेवलप करे। लिटरेसी और simple learning to read and write by itself did not count as education.
Not count as education people had to work with their hand लोगों को क्या करना है? अपने हाथों से काम करना है। लर्न एक क्राफ्ट सीखना चाहिए उन्हें। And know how different thing operate और ये जानना चाहिए कि कैसे अलग अलग चीज़ें ऑपरेट की जाती हैं। This would develop their mind इससे क्या होगा? उनके मस्तिष्क का विकास होगा और समझने की शक्ति विकसित होगी। कहीं ना कहीं अंग्रेज़ी शिक्षा ने तो क्या कर दिया था? पूरी क्रिपल्ड एक रिंगने को मजबूर कर दिया था। हम अपनी ही ज़मीन पर एलाइन एक विदेशी महसूस कर रहे थे। यहाँ पर एक फोटोग्राफ दिखाया गया है। Mahatma Gandhi along with Kasturba Gandhi. Mahatma Gandhi Kasturba Gandhi के साथ बैठे हैं। सिटिंग विद रविन्द्रनाथ टैगोर। ये रविन्द्रनाथ टैगोर हैं। अब आसाराम बाबू मत सोच लेना आप। And a group of girl और ग्रुप ऑफ़ गर्ल है बालिकाओं का झुंड बालिकाएँ बैठी हैं। शांति निकेतन में 1940 की बात है। 1948 में आई थिंक हाँ 1941 में उनकी मृत्यु हो गई थी। इस तरह से अगर हम देखें ए नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स थे spread other thinkers also begin तो जो राष्ट्रीय सेंटिमेंट जो राष्ट्रवादी लोग थे सेंटिमेंट्स एक आक्रोश हम कह सकते हैं, फैला, राष्ट्रवादी आक्रोश। अदर थिंकर्स जो थे, जो विचारक थे, वो भी सोचने लगे सिस्टम ऑफ़ नेशनल एजुकेशन के बारे में which would radically different from the set of the British Tagore की अगर हम बात करें, जो क्या करते थे अवार्ड ऑफ़ पीस करते थे। अवार्ड ऑफ़ पीस क्या था उनके लिए? शांति का घर जिसे हम कह सकते हैं, शांति का घर। Many of you have heard इनमें, आप में से बहुत सारे लोगों ने शांति निकेतन के बारे में सुना होगा। Do you know why it was establish क्या आप जानते हैं कि इसके स्टैब्लिश क्यों किया गया था और किसके द्वारा किया गया था? रविन्द्रनाथ टैगोर रविन्द्रनाथ टैगोर ने इंस्टीट्यूशन खोला था 1901 की बात है। एज ए चाइल्ड बचपन में जब वो बच्चे थे, यानी बालक के तौर पर, Tagore hated going to school. Tagore को स्कूल जाने पर चिढ़ थी, स्कूल नहीं जाते थे वो। ही फाउंड वो, उनको ये लगता था कि वहाँ क्या है सफोकेटिंग है, वहाँ घुटन होती है ऑपरेसिव है, वहाँ उन्हें मारा पीटा जाता है। द स्कूल अपीयर्ड स्कूल कैसा दिखता था? एक जेल की तरह था उनके लिए for he could never do what he felt like doing जहाँ वो वो नहीं कर सकते थे जो वो चाहते थे। मतलब स्कूल उन्हें एक जेल की तरह लगता था, उनको वहाँ फ्रीडम नहीं थी, मैं कह, मैं कहना चाह रहा हूँ। वहाँ वो वो नहीं कर सकते थे जो वो चाहते हैं। While other children listen to the teacher जबकि सारे बच्चे टीचर को सुन रहे होते थे टैगोर का जो माइंड था वुड वंडर अवे उनसे अलग ही था, भारी था वो अलग ही दुनिया में। एक्सपीरियंस अगर हम बात करें ऑफ़ स्कूल डेज़ की, इन कलकत्ता में सेव टैगोर के आइडियाज़ जो थे एजुकेशन में काफ़ी अलग थे। उनका अनुभव जो था स्कूल के दिनों का तो स्कूल के दिनों के अनुभव ने कलकत्ता के जो कलकत्ता में टैगोर के जो विचार थे एजुकेशन में वो थोड़ा अलग थे। ऑन ग्रोइंग अप, बड़े होने पर he wanted to set up a school, वो एक ऐसा स्कूल स्थापित करना चाहते थे where the child was happy, जहाँ बच्चा खुश रहे, where she could be free, जहाँ वो फ्री हो जाए एंड क्रिएटिव हो जाए, where she was able to explore her own thoughts, जहाँ पर वो अपने खुद के विचारों को एक्सप्रेस करे, डिजायर को। टैगोर ने ये माना that childhood owes to be a time of self learning. एक बचपन जो होता है वो ऐसी इस समय में उसके खुद के सीखने की प्रक्रिया होती है outside the rigid and restricting discipline of schooling, जिसमें जो रिस्ट्रिक्शन किया जाता है स्कूल सिस्टम में डिसिप्लिन के द्वारा उस पर पाबंदी लगाई जाती है। And set up by the British ने जो किया था, ब्रिटिश ने एक डिसिप्लिन के द्वारा उस पर रिस्ट्रिक्शन लगा दिया था। Teachers had to be imaginative, और टीचर्स, टीचर्स को कैसा होना चाहिए था, एक इमेजिनेटिव कल्पनाशील, understanding the child and help the child to develop curiosity, और बच्चे को उसकी उत्सुकता डेवलप करने के लिए मदद करना चाहिए। According to Tagore, existing school killed the natural desire. जो स्कूल थे व्याप्त, तो उन्होंने क्या करता था, जो एक नेचुरल डिजायर थी बच्चे की उसको मार दिया था, ख़त्म कर दिया था एंड बच्चे को क्रिएटिव नहीं बनाया था। हर सेंस ऑफ वंडर्स। तो इस तरह से हम देख सकते हैं जो Tagore one of the view creative learning चाहते थे वो एंड could be. जो इसी तरह से जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी अब आ रही है भारत में, इसी तरह की सोच को डेवलप करते हुए न्यू एजुकेशन पॉलिसी बनाई गई है। तो rest part of this topic I will continue the next video. Thank you for listening me.